हेलो दोस्तों, एक बार फिर मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे इस YouTube video tutorial में, जहां आप सीखते हैं कंप्लीट Advanced Excel. और इस tutorial में हम बात कर रहे हैं मोबाइल Excel के बारे में। तो लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था किस तरह से पेस्ट एज वैल्यूज करते हैं, फॉर्मूला को रिमूव करते हैं। अब इससे आगे के जो हम वीडियो शुरू करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं कि हम फॉर्मूला का इस्तेमाल एक Excel मोबाइल Excel में कैसे करेंगे। इसमें मैथमेटिकल कैलकुलेशन से। अब Excel फाइल हमने खोला है। अब क्या होता है कि हमारे पास कुछ नंबर्स है, मान लीजिए जैसे कि यहाँ पे ट्वेंटी है, ट्वेंटी, ट्वेंटी और यहाँ पे हमारे पास थर्टी है। अब इन दोनों को प्लस करना है तो हमारे पास दो ऑप्शन है। एक तो हमारे पास इनबिल्ड फॉर्मूला है सम, जैसे हमने यहाँ पे सम का फॉर्मूला अप्लाई किया और इसको लेके यहाँ तक ड्रैग कर दिया और एंटर प्रेस कर दिया तो यहाँ पे रिजल्ट आ गया। दूसरा है मैथमेटिकल ऑपरेटर कि हम यहाँ इक्वल करते हैं, हम 20 को सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद हम यहाँ प्लस का सिंबल देते हैं और यहाँ 30 को सेलेक्ट करते हैं और एंटर प्रेस करते हैं। अब आप सोच रहे होंगे इसमें खास क्या है। देखिए जो सम का फॉर्मूला है ये हमारा इनबिल्ड फॉर्मूला है, मतलब कि माइक्रोसॉफ्ट ने जो फॉर्मूले दिए हैं वो दिए हैं, लेकिन आपके पास कुछ ऐसी कैलकुलेशन हो सकती है जिसके लिए इसमें फॉर्मूला अवेलेबल ना हो। तब क्या करेंगे, तो उस केस में इस मेथड का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पे किस किस तरह के मेथड होते हैं, ये होते हैं प्लस, इसमें होते हैं माइनस, इसके बाद होता है डिवाइड, मल्टीप्लाई एंड इसमें होता है आपका पावर। तो आई थिंक मोबाइल Excel में पावर ऑप्शन नहीं है, ये Excel के अंदर में जो नौ, हाँ है पावर है, माफ़ कीजिएगा, ये पावर हो गया। तो ये हमारा मैथमेटिकल ऑपरेटर है जो कि आप यूज देख पा रहे हैं। तो ये जो मैथमेटिकल ऑपरेटर है इसमें हम आ, इसकी मदद से कुछ भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। जैसे कि मेरे पास क्वार्टर वन है और दूसरा क्वार्टर टू है। अब क्वार्टर वन में सिक्सटी सेल है, क्वार्टर टू में मान लीजिए कि फिफ्टी सेल है। मुझे इसमें ग्रोथ निकालना है, तो कैसे ग्रोथ निकालें? अब देखिए ग्रोथ के लिए हो सकता है कि Excel में फॉर्मूला हो या हो सकता है ना हो। हम मैथमेटिकल ऑपरेटर का इस्तेमाल करेंगे। तो मैथमेटिकल ऑपरेटर क्या कहता है? मैथमेटिकल ऑपरेटर कहता है latest minus oldest divide by oldest, latest minus oldest divide by ओल्डेस्ट। तो यही चीज़ हम यहाँ पे फॉलो करेंगे। तो सबसे पहले तो हम देते हैं इक्वल और बोर्ड मास मेथड को पूरा करते हुए ब्रैकेट लेटेस्ट, लेटेस्ट माफ कीजिएगा, latest minus oldest bracket close divide by oldest, और हमने यहाँ पे एंटर मारा, ये आ गया माइनस में। अब इसमें हमें अपना फॉर्मेट लगाना है, तो वन टू थ्री लिखा हुआ आ रहा है, इस पर क्लिक कीजिए। इसमें परसेंटेज का सिंबल दिख रहा है, परसेंट, एक मिनट सॉरी, ये कैलेंडर खुल गया। हाँ, हमें इसकी फॉर्मेटिंग पे जाना है और फिर यहाँ पे आइए wrap text cell number format, और नंबर फॉर्मेट में हमने यहाँ पे परसेंटेज दे दिया, परसेंटेज आ गया। तो इस तरह की कैलकुलेशन करते हैं। तो आप अपनी, अपने हिसाब से मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर सकते हैं।